वर्कबुक में नेविगेट करना और फार्मूला सेव करना। Worksheet के बीच नेविगेट करना। Worksheet के बीच आने जाने के लिए हम शीट टैब पर क्लिक कर सकते हैं, जो शीट के नीचे स्थित होता है। हम सीधे शीट टैब पर क्लिक कर सकते हैं और उस शीट को चुन सकते हैं जिसे हम खोलना चाहते हैं। यदि शीट की संख्या अधिक नहीं है तो हम एक शीट से दूसरी शीट पर जाने के लिए शीट स्क्रोलिंग बटन को चुन सकते हैं। स्क्रोलिंग बटन। स्क्रोलिंग बटन वे बटन होते हैं जो वर्कबुक में एक शीट से दूसरी शीट पर जाने में मदद करते हैं। एक वर्कबुक में चार स्क्रोलिंग बटन होते हैं। वर्कबुक कैसे सेव करें? हम कंप्यूटर की हार्ड ड्राइव में वर्कबुक सेव कर सकते हैं। Worksheet सेव करने के लिए हमें निम्नलिखित चरणों का पालन करना होगा। फ़ाइल मेन्यू पर क्लिक करें या Alt plus F दबाएँ या Worksheet के स्टैंडर्ड टूल बार पर जाएँ। फ़ाइल मेन्यू से Save As option पर क्लिक करें या स्टैंडर्ड टूल बार से सेव ऑप्शन पर क्लिक करें। वह स्थान चुनें जहां आप फ़ाइल सेव करना चाहते हैं। वह नाम टाइप करें जिससे आप फ़ाइल सेव करना चाहते हैं। सेव पर क्लिक करें। आपकी फ़ाइल उस नाम से सेव हो जाएगी।